नमस्कार, जय हिंद। जीतने वालों को मेरा सलाम और जीतेगा वही जो विश्वास करेगा। कविकुल सीरीज के अंदर आज हम बात करते हैं शिवमंगल सिंह सुमन की। ठीक है, जन्म कब हुआ, निधन कब हुआ, प्रमुख रचनाएं क्या, किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला और कुछ एक दो बातें प्रमुख जो परीक्षा में पूछी जाती है। हिंदी साहित्य इतिहास के अंदर महत्वपूर्ण हस्ताक्षर हैं, महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। देखिए, जन्म की अगर बात करें, शिवमंगल सिंह सुमन के जन्म की बात करें तो 1915 ईस्वी मिलता है। निधन की अगर हम बात करें तो निधन इनका होता है 2002 समय हमें देखने को मिलता है। तो जन्म 1915 में और निधन है जो 2002 के अंदर। ठीक है, प्रमुख रचनाओं की हम बात करें, प्रमुख रचनाएं, प्रमुख रचनाएं करके आप लिखिए। प्रमुख रचनाओं में देखिए आप, एशिया जाग उठा, पहली रचना आप लिखिए एशिया जाग उठा, एशिया जाग उठा। दूसरी रचना लिखिए जीवन के गान, जीवन के गान। ये कविकुल सीरीज में जितने भी रचनाकार मैं आपको करवा रहा हूँ, चाहे आप ग्रेड फर्स्ट की तैयारी कर रहे हो, ग्रेड सेकंड की, या किसी अन्य स्टेट की हिंदी से संबंधित परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, या नेट की, या कॉलेज व्याख्या तक, सभी सभी हेतु ये महत्वपूर्ण है। जीवन के गान, हिल्लोल, एक रचना क्या हो जाएगी, हिल्लोल। एक रचना इनकी देखने को मिलती है विश्वास बढ़ता ही गया, विश्वास बढ़ता बढ़ता ही गया। और मैं बात करूं उनकी रचनाओं की तो मिट्टी की बारात बहुत प्रसिद्ध रचना है इनकी, मिट्टी की बारात। और मिट्टी की बारात के कितने पांच खंड हैं, ये भी ध्यान में रखना, कितने खंड हैं मिट्टी की बारात के पांच खंड। एक इनकी रचना वाणी की व्यथा, ये भी बहुत प्रसिद्ध है, वाणी की व्यथा, वाणी की व्यथा। और मिट्टी की बारात जो रचना है, मिट्टी की बारात के सामने आप नीचे चलो डैश लगाकर लिख लो, मिट्टी की बारात को, ये रचना नहीं, मिट्टी की बारात से संबंधित एक फैक्ट और लिखवा रहा हूँ। मिट्टी की बारात को संसार का संसार का दूसरा बड़ा शोक गीत। मिट्टी की बारात रचना जो है इसको संसार का दूसरा बड़ा शोक गीत है जो कहा जाता है। क्या? दूसरा बड़ा शोक गीत मिट्टी की बारात को, जिसके पांच खंड हैं। ठीक है, और अगला फैक्ट लिखिए, अगला फैक्ट लिखिए आप नीचे करके, मिट्टी की बारात रचना के लिए, मिट्टी की बारात रचना के लिए, मिट्टी की बारात रचना के लिए इनको 1974 में, कब? 1974 में कौन सा पुरस्कार मिला? साहित्य अकादमी, साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया मिट्टी की बारात रचना के लिए। ठीक है, और ये मार्क्सवाद के, मार्क्स के अधिक है जो समर्थक नजर आते हैं, गांधी की अपेक्षा मार्क्स के अधिक समर्थक है जो नजर आते हैं। तो जीवन के गान हमने रचना देखी, इसमें रोमानी परिवर्त, रोमानी प्रवृत्ति का, प्रवृत्ति की एक रचना है ये। जीवन के गान किस प्रकार की है? रोमानी, ये तत्व इसमें ज़्यादा देखने को मिलता है। और इनकी प्रसिद्ध रचनाएं तो यही थी, कविताएं अगर पूछ ले तो ध्यान में रखना, कलकत्ते का अकाल, ये इनकी प्रसिद्ध कविताएं हैं। कविता कलकत्ते का अकाल, लाल सेना, मेरे पुनीत, आज तो मुझ में जवानी, मास को अभी दूर है, ये इनकी जो प्रसिद्ध कविताएं रहे शिवमंगल सिंह सुमन की। तो ये थे रचनाकार। अपनी एप्लीकेशन है Navsrijan Classes नाम से, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा और प्ले स्टोर पर जाकर आप सर्च कीजिए Navsrijan Classes नाम से। अगर आप ग्रेड 1st की तैयारी कर रहे हैं और हमारे साथ जुड़कर अपनी तैयारी को और बेहतर बनाना चाहते हैं, Navsrijan Classes पर 1st ग्रेड हिंदी का सुपर हंड्रेड बैच चल रहा है, आप ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, Kavi Aadi Ganesh Hindi नाम से टेलीग्राम चैनल है, ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर भी मैं सूचना वगैरह डालता रहता हूँ। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।